अब रखाल सुष्ट कीजिए सिखेंगे नेचिन जोड करना था और कलव में स्रीफ्ट के वीडियो सब्सक्राइब नंब को भements developed नियुक्ट है कि जो ये श्यरी स्टार्ट किया वो बेसिक लेबल से हम लोग जाएंगे एडवांस लेबल पे तो हम जब बेजिक लेबल से स्टार्ट किये हैं तो हर इक पॉइंट हमें कभर करना है तो इसलिए हमने एडिशन को अभी कभर किया अब नेक्ष वीडियो जो बढ़ेंगे दे दे आगे बढ़ेंगे ठीक है तो आज का जो वीडियो हमारा है इस पेसली एडिशन पर आएगा और इसमें चितने भी टाइप्स के नंबर होते हैं उन सारे टाइप्स के नंबर जो होगे उनको हम एड करने के सही तरीके सिखेंगे सबसे पहले हम नेचुरल नंबर को एड करने का तरीका सिखेंगे यह जो है एकदम बेसिक लेबल्स हम स्टार्ट कर रहे हैं तो नेचुरल नंबर को हम कैसे एड करें नेचुरल नंबर होता है प्राकृति संख्या और आपको मैंने पहले भी पहला वाला जो वीडियो अगर आप देखें होंगे तो आई बटन पर अभी क्लिक करें पहले उसको देखें फिर आके यह वीडियो देखें ठीक है वैसे मैं आपको साटकर में बता दू कि वे नंबर जिनका इस्तमार काउंटिंग में किया जाता है जिनका इस्तमार हम गिनने में करते हैं उन्हें हम क्या करते हैं नेचुर नंब तो इस हिसाब से अगर step by step चलेंगे तो आपको कोई दिक्कते नहीं आने वाली और step by step चलोगे तो आप mathematics में एक्सपोर्ट बन जाओगा, math में एक्सपोर्ट बन जाओगा, ठीक है, तो आईए हम सबसे पहले सिखते हैं natural number को aid करने का तरीका, अब natural number को aid करने में हम दो तरीके मतलब जिसमें दहाई के number से नहों, अब इकाई दहाई क्या होते हैं, इस माले से यह 5, 4, 3, 9, 1, ऐसे हैं, तो जो पहला number होगा, उसको अब इकाई कहते हैं, जो दूसरा number होगा, यानि जो दूसरे place पे होगा, उसको दहाई कहते हैं, तीसरे वाले को सैकडा कहते हैं, आगे हम लोग इंडियल सिस्टम और इंटरनेशनल सिस्टम हम सिखेंगे, जो नमबस जो होते हैं, वो इंडियल सिस्टम क्या होते हैं, इंटरनेशनल सिस्टम क्या होते हैं, आगे हम सिखेंगे, पिलाद आप ऐसे समझ ले, पहले वाले को इकाई कहते हैं, दूसरे वाले क पांच को अगर आप 6 में जोडते हैं, तो 5 और 6 कितना हो जाता है, 11 हो जाता है, तो यहां कितने नंबर आए, दो डिजिट्स के नंबर आजाए, जब दो डिजिट्स के नंबर आजाए, दो अंक के नंबर आजाए, उनको कहते हैं, दहाई बाले नंबर, इनको कहते हैं, दहा अंक के नंबर मिले तो और अगर दाहाई वाले नंबर मिल जाते हैं इस वालेको हम हासिल माद एता है ठेक यह वाला हासिल हो जाता है और इस वाले नंबर को को इकाई जो आले जो नंबर है इसको 없어 सबक्राइब बयादा एकाऊव की हिसरे वाले हुए थार इसको इकाई काउंटिकरते एकाई नुट कि जो नंबर सबुसक्राइब पहले वाले जगापने काउब Medium शाहिए नंबर को कि यानि दहाई को ही ह struggling माल लिया जाता है ठीक है तो जो एडिशन हम सिर्गेंगे नेच्रों नंबर का 이 तरहँ से सिर्गेंगे पहला कि जिसमें आप2 दोसा सिर्गेंगे जिसमें वह आता है जैसे 451, ठीक है? पहला एक्जामपल है, इसको अगर आप 8 करते हैं, 218 में, ठीक है? तो 8 हम कहां से करते हैं? राइट साइट से, यह राइट साइड होता है, यह लिफ साइड होता है, राइट से 8 करेंगे, एक को 8 में जोड देंगे, कितना होगा? 9, ठीक है? एक में पांच को जोड़ दें कितना होगा? शह या पांच में एक को जोड़ दें ऐसा होगा अब चार में दो जोड़ने है चार और दो शह ऐसे होता है यह हो गया हमारा दगर हासिल वादा नमबर अगर आपको सिंपली जोड़ना नहीं आ रहा है तो समझिए यह एक है तो एक यहां नोट कर लेजिए यह आठ है आठ बार यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब इसको काउंट कीजिए वन, टू, थ्री, फॉर, फाइफ, सिक्स, सेविंग, एट, नैन कितना हुआ? प्रॉटल है कितना काउंटिं हुआ? नाइन, 9 को यहां नोट कर लेजिए ठीक है? अब इसको देखिए, यह कितना है, 5 5 टाइम्स आप यहां पे ऐसे कर लेजिए ठीक है, कितना है, 5 नीचे कितना है, 1 एक को नोट कर लेजिए अब इसको count कीजिए फिर से, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 होगा, 6 को मोट करते हैं, अब यह कितना है, पहला, 4 है, तो 4 लिखे है, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ठीक है, नीचे क्या है, इसके just नीचे, इसी के सामने जो होता है, उसको उसी में जोड़ते हैं, नीचे क्या है दो है, तो यहाँ दो और ले लेंगे, एक, दो, दो और ले लिया मैंने, नीचे वाला भी, इसको counting कीजिए, एक, दो, तीन, चार, 5, 6, कितना है, 6, यहाँ पीछे लिखे, क्लियर होगा है, कैसे चोड़ा जाता है, अब देखिए, यह है बेगर हासिर बादा नंबर, इसमे आप यहाँ पे होता, अगर मालेजी ऐसे होता, 2, 1, 8, तो जब 3 और 8 को जोड़ेंगे आप, तो कितना हैगा, 11, देखिए, दो डिजट हो गया, 2 अंग हो गया, 1, 2, 2 अंग हो गया, ऐसा तो था नहीं, यहाँ पे अकेले अकेले आ रहा था, इसलिए जब अकेले अकेले जो दस, यहाँ दो डिजिट्स में जब चला जाए, तो वहाँ पे चला हो जाता है, हासिल भी नंबर आ जाता है, तो वो दहाई वाले नंबर हो जाते है, क्लियर हुआ, सैकड़े वाले नंबर भी हो जाते है, तो जो पहला वाला होता है, उसको नोट कर लेते हैं, और बाकी को ले लेते हैं ठीक है तो अब हम सिखते हैं हासिल वाले नंबर को कैसे रेट करें पहला यह था बगर हासिल वाला क्या बगर हासिल जिसमें हासिल नव आता हो ठीक है अब हम देखेंगे हासिल वाला मंबर दूसरा एक्जामपल ले लेते हैं जिसमें हासिल हो कि 9549 में अगर आपको 3109 इसको एड करना हो कैसे एड करेंगे यह कितना है नहीं मैंने क्या बोला था आपको ऐसे लक्ड़ी ले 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 ना उतना है नोट करना है तो यह दोनों जोड़ेंगे तो कितना है गा एकटीन कितना है गा एक डो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ग्यारव बारा तेरह चोड़ा पंद्रह सोला सत्रह अठार अब क्या करेंगे यह दो अंक का नंबर हो हाराई दो आंगहां सकते होता है इसको कि त καला वाला नंबर होता है उसको इकाई वाल organizator उस्amtक्राइब करें नभानी ही दिहां मुटष्य है इस करना वाला नंभर टान रियुक का यह दूसर यह Attic यह क्या हो जाता है हमारा हांसिल होजाता है क्लियर अब यह हमने इसको हैंस्य माल लिया आप उसको याद रखेंगे माइन में उसका यूज हम दूसरे वाले नंबर को nuclear करतें वक्त उसमें एड करतें लिए अब देख सुर ऑर ढूल तो 4 और 0 क्या होगा 4 ही होगा इसे महाने जिए 1,2,3,4 नीचे क्या है 0 याने कुछ भी नहीं तो बस हम कया करेंसे इस ही को गिल लेंगे से 1,2,3,4 4 होगा तो 4 है यह नहीं लिखेंगे पैसे यह देहेंगे किया इसमें हासिल आया था यहां पर हासिल जोड़ने है कितना अचल उसे की दू ही जड़ने की रोबतitaire अब इसको इसमें कईबचा करिंदें कितना होगा 6 इसमें कोई हासिल बचा कि यह दूंग का नंबर नहीं है तो इसने जैसे है वैसे यहां नोट करेंगे। उसी के सामने लिखना ही है नहीं कि यह जोड़े यहां लिखती है ऐसा नहीं। इसी लाइन में सीधा सामने हैं। अब 9 और 3 को जोड़े। 9 है 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यह कितना है 3 है 1,2,3 जोड़ दीजिए यह तो 9 है 10,11,12 अब यह लास्ट है ना इसके बाद कोई नमबर नहीं है देखिए कोई नमबर नहीं है तो जितना हासिल भी आएगा वो पूरा-पूरा हासिल नहीं लेंगे यहां प के लिएर हो गया यानि यह जो हासिल वाले नमबर है अगर अगर लास्ट वाले से पहले अगर है तो उसको हम लोग आगे टास्वर करते जाएंगे के लेकिन अगर लेकर лосьट वाले में ओड़ने पर फ्रपाइट नारी नेट इस आठ अपने यहां नोट किया था और यह जो एक है वह था तो उसको किसे जोड़ना रहेगा इसके जस्ट बगल वाले में तो जो बगल वाला होता है यह 4 इसके उपर एक लिक किया से रौंडिंग करदें यह जो चार है कि किसीमें एक करना है इस तो 4 के ऊपर एक लिखिए, जितना हासील है, 2 रहेगा तो 2, 3 रहेगा तो 3, लिखिए उसको राउंडीन करतें hem, अब क्या कर bags? कि यहा से जोडना है, 1-4-5, 5 में 0 जुड़ेगा सो 5, है दा समझ में, तो यह आसान method हो जाएगा और इस तरह से आप भूलेगे, भी लें हो गया दूसरा आंटीक्र शोस गफाल होगा है मौत तो आपको समझ्व में आ रहा होगा इसको कहते हैं HYND से वही तरीका है बड़ से एक प्लस और माइनस का सिंगल लग जाता है इससी एक्जामपल ले लेते हैं कि 4 में माइनस 5 को जोड़िए ऐसे भी क्वेस्टन आपको पूझ देंगे कि 4 में माइनस 5 को जोड़िए ठीक है तो इसको एसको कैसे करेंगे लिए चार में 5 को जोडना है, चार में प्लस करना है कि इसको माइनस 5 को, अब इसके लिए आपको सुखना होगा, कि अगर प्लस की मल्टिप्लाई, अगर आप प्लस में करते हो, तो इंसौर आएगा किसमें, प्लस में, अगर माइनस की मल्टिप्लाई, अगर आप प्लस में क करते हो तो क्या होगा माइनस की मल्टिप्लाइग प्लस में कर रहे हो तो क्या होगा और अगर प्लस की मल्टिप्लाइग माइनस में कर रहे हो तो भी माइनस होगा और माइनस अगर है दोनों जगा पर उसका आपस में गुड़ा कर रहे हो माइनस का गुड़ा अगर माइनस मे माइनस में करो अगर दोनों जगा सिंबल समान है दोनों जगा सिंबल अगर इक्वल है तो इसका मतलब वह जो होगा प्लस में आएगा और अगर दोनों जगा सिंबल डिफ्रेंट है एक जगा माइनस एक जगा प्लस एक प्लस एक प्लस एक जगा माइनस तो जो एंसर होगा व से तरह से हम यहां क्या लिख सकते हैं माइनस पांच आया समझ में यहां चार को पांच में से माइनस करते हैं अगर बड़े वाले सिम्बल में उसके सामने अगर बलस है तो हमारा answer प्लस में आएगा और बड़े वाले के सामदें अगर minus है तो answer minus में आएगा तो बड़ा कौन है इसमें? 4 और 5 में कौन बड़ा है? 5 इसके आगे क्या minus? तो answer के आएगा हमारा minus में आएगा क्या होगा बड़े वाले में से छोटे को घटा लेंगे चूंकि यहां पर माइनस है तो बड़े वाले में से हमेशा घटाते हैं तो इंस्वर हमारा माइनस में ही आएगा लेकिन हम क्या करेंगे बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देंगे कितना हो जाएगा पांच मे जो बड़े वाले के सिम्बल आगे जो सिम्बल होता है उसे सिम्बल को उतार नेगे तो इस तरह सीलिए यहाँ मारा हो जाएगा माइनस एक क्लियर हुआ एक और एक्जाम्पल सुमस्त है दूसरे एकजाम्पल है है नो को माइनस छो में जोड़िये और को अव्युक्स को और कितनी मैं जोड़ना ने नो को अभी मैंने ऊपर बताया था यहाँ ब्रेकट्स नहीं दिनक है धे जलूए कि अब द क्या है कि बढ़ा बाला कों दैब बीटSO शूल को में यह आप हमेशा याद रहें कि अगर जोड़ा और घटा रहें तो जो बड़ा वाला नंबर है यह भी मल्टिप्लाई में भी लगता है जो बड़ा वाला नंबर है उसके सामने अगर प्लस है तो एंस्वर प्लस में आएगा अगर उसके सामने माइनस है तो एंस्वर माइनस मे हैगा किएए अब यहां पर क्या होगा बड़ा वाला क्या है प्लस में होटा वलक यह उससे बड़े वाले प्लस आ से और 9 में से 6 को माइनस कर दीजिए कैसे माइनस करना है सिंप्री आपको ऐसे कर लेना है यह 9 हो गया 9 में से कितने को माइनस करना है 6 को तो 1 2 3 4 5 6 कर दीजिए 6 यह खतम हो गया बचा कितना एक 2 3 3 को नोग कर लेजिए प्लस में अंसर आएगा क्यों प्लस में आएगा क्यों बड़े वाले की सामने प्लस है क्लियर हुआ बस ऐसे आपको एड करने है कल हमने सीखे लिया था कि fraction को कैसे एड करेंगे अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उपर आए बटन पे क्लिक करकर उसको भी देख ले कि हम fraction को कैसे एट करते हैं। हमने वहाँ पी एक topic छोड़ा था mix fraction जो की मैं अभी बता देता हूँ कि mix fraction को कैसे हम solve करेंगे कैसे aid करेंगे ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे सिर्फ mix fraction का बताऊंगा और अगर आपμε नर्मले फ्रेक्शन के बारे में ज़ना चाहें, तो उपर आई, बटन पे क्लिक करकर उसको भी जुरूर देख लेए फ्रेक्शन क्या होता है, अमने कब अच्छे से जाना भिन्ड इसको हिंड़ी में कहते है को कहते हैं और mix को कहते है मिष्रित बोले मिष्र ऐसे भी बहुता है मिष्र भीन भीन मतलब बटा जो बटे के रूप में हो ऐसे यह बटा आ जाए पीच में जैसे चार बटा पाज ऐसे तो यह होते हैं बॉर ही नारवन फ्रेक्शन लेकिन अगर ऐसे आज़े हैं चार सही को एक प्रोटा एक बट्टा दो अगर ऐसे अगर आज़े तो इसको कैते हैं Mixed Friction अब ऐसे और फ्रेक्शन हो तो उसको कैसे एक करें आई यह सीखते हैं इसी को mix fraction करते हैं एक्जाम्पल ले लेते हैं जैसे 4 तो 4 से ही एक बटा 5 को अगर 4 से ही 3 बटा 6 में जोड़ा जाए तो कैसे जोड़ेंगे यह देखें सबसे पहले जो बटे के नीचे हैं वोक देख लेते हैं बटे के नीचे यहां पांच और यहां पे 6 दोनों बराबर नहीं है इसलिए यह हम बोलेंगे unlike mix fraction दो फ्रेक्शन हमने कर पढ़ाता है एक पढ़ा तो like fraction और एक पढ़ा था unlike fraction जो तो किवड़ेंगे इसमें हम क्या करते हैं है किए वोम बुड़ा करते हैं जितना आये इसको मुर्ड़ाइगा इसको मुल्डिप्लाइग करने में जितना आयेगा इसकोager creation उसको हम ले जाके इसमें जोड देंगे जितना हमारा प्रॉडॲक्ट आएगा जो भी गुड़ा करने यहां जोड देंगे। निड़क कर not final फाइनल जो नंबर आयेगा उसको यहां नोट कर लेंगे और यह वाला नंबर कभी बदलेगा नहीं जो बटे के नीचे 5 है वो हमेशा रहेगा इस नंबर से इस नंबर की मल्डिप्लाइ करेंगे जितना आयेगा उसमें एक को जोड देंगे पांच के गुड़ा चार में करेंगे कितना होगा बीस और बीस में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 21 ठीक है बटे के नीचे 5 है वो 5 हमेशा ऐसे ही रहेगा देखिए जो फाइनल नंबर आया था जो फाइनल एड करने पे जो आया तो उसको यहां नोट कर रहेंगे बटे फिर यहां पर आएंगे से मुई उन्रॉड़ा होगा तो 24 24 में अब 3 को क्या कर्देधे एड कर देते थे एड कर्ना तो जब 24 में 3 करेंगे कितनास Tages 데 7 7 और यह नीचे हो जाएगा कल वाले के जैसे, यानि जो कल हमने सिखा था, उसके जैसे ही हो गया, इसको सालब कैसे करेंगे, कल हमने कैसे सालब किया था, इन दोनों का क्या किया था हम लोगों ने, निकाला था, एक चीज़ ओर देख लेए, जब इसमें और इसमें इसे नबर में सुर्फ एक काडिकुरेंट हो, किसका, सिर्फ एक नमबर का, तो उन दोनों को आपस में classify करने से यलसीए मिल जाता है, और जब एक से ज्यादे डिफरेंट हो थो उसका यलसीए कल हमने निकाला था वैसे निकालना पड़ता ठीक है तो देखिए दोनों के बीच में कितने का डिफ्रेंट है एक नंबर का और एक नंबर का डिफ्रेंट होने के मतलब यह कि एक नंबर होगा सम और एक होगा भी सम यह है सम यह है भी सम आपस में लिप्लाई कर देंगे तो हमारा वो क्या हो यह जाएगा यल्सीम हो गया यादि 5 और 6 का यल्सीम कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा तो 30 मूट कर देंगे वैसा यल्सीम निगालने का तरीका में आपको बता दू 5 और 6 को कामा के हिसाब से अलग-अलग कर लेंगे और सबसे पहले सबसे छोटी नंबर से काटेंगे किसी को भी काटेक कर जाना चाहिए इसको नहीं कर रा है सुमतालेजिए यह जब लेए सबसे पहले सबसे छोटी नंबर से आप स्टार्ट करें उसके बात क्या करतें सारी नंबर को आपास में मल्डिप्लाई कर लेते हैं मल्डिप्लाई करेंगे जो नंक आपको जो संख्या छे पाचे 30, देखें, 2, 3, 6, 6, 5, 30, clear हुआ, तो 30 हमारा LCM हो गया, अब क्या करते हैं, यह जो नंबर होता, उसका टेबल पढ़ते हैं, कि क्या आज आए 30, तो जो 5 का टेबल, पहाडा, आप 6 बार पढ़ोगे, तो 30 आएगा, तो जितनी बार पढ़ना होता है, उसका लेजा आया था, तो 6 बार में 30 आया है, पांच का पहाडा आपने 6 बार पढ़ा है, तो 30 आया है, तो 6 की मल्टिप्लाई 21 में कर देंगे, तो कितना होगा, 6 बन जा, 6, 6 टूजा 12, 12, 126, 6 का पहले हम पहले वाले में उड़ा किये, तो 6 आया, तो 6 लिग दिए, फिर 6 का मल्टिप् आया, तो 5 बार पढ़ेंगे, तो 30 आया, कितने बार पढ़ेंगे, 5 बार, अब क्या करेंगे, इस 5 को लई आके, इसके जस्ट उपर वाले नमबर में मल्टिप्लाई कर देंगे, इसमें उपर वाले नमबर में मल्टिप्लाई कर देंगे, पांच की मल्टिप्लाई इसमें क करेंगे तो 5 से मज़ा 35 5 सते 35 बीच में सिंबल क्या है प्लस तो प्लस कर ले 35 का यह 35 ऐसे होता है तो मैंने क्या बूला था हासीड वाज नंबर दो डिजिट का होगा है तो पहले वाजे-न नंबर को उतारते हैं पहले बाधने नूमबर को हमने उधार लिया यह तिन हमारा क्या हो जायगा? हासिल हो जायगा ठीक है? अब क्या करेंगे? पास का इसमे टेबल हो गया अब पास का टेबल दो में पड़िये पाँस दुना? दस दस में हासिल को जोड आजओ कितना हो जागा 13 यह हमारा मिल गया 135 अब क्या करेंगे इन दोरों नंबर को जोड़के उपर लिख लेंगे और 30 को वहीं छोड़ेंगे इन दोरों नंबर को जोड़ेंगे पहले बाले को पहले में जोड़ेंगे दूसरे बाले को दूसरी में जोड़ेंगे तीसरे बाले को त एक तीन और दो पांच और एक हासिल छे एक और एक दो हासिल तो कुछ बचा नहीं कि तो इसे डो रहएंगी ठीक है अगर कंट रहे हैं तो काट देजिए नहीं कहट है तो एसे छोड़ दजी ठीक है यह आपका एंसर लेगा ढ 스beam v counsel time आ d और नहिता था जिस अठीन से कॉंट रहा है थो किसे अfter来 ख़ेक्त है यह क्लिकर में। कैसे एड करता है यह उसको सिखते है बेसिमव माले नंबर जो होते हैं उनको कैसे एड कर तो एक्जामपल देते हैं उसको एड करके आपको मैं बता देता जिसमाल इस यह 5.319, इसको जोडना है किस में? 1.392 में. कैसे जोड़ेंगे? जो आखरी बाला नंबर होता है, उसको आखरी में पॉइंट के बाद, यह पॉइंट के इदर नहीं देखेंगे, पॉइंट बाले को पॉइंट में ही जोड़ेंगे, और नार्मल वाले नंबर को नार्मल वाले में जोड़ेंगे, ठीक है? अब यह 9 है, कितने डिजिट है? तीन, यह भी देखेंगे, कितने डिजिट है? तीन डिजिट है, ठीक है? अब क्या करेंगे? तीन तीन जब डिजिट होता है, तो क्या करेंगे? आखरी वाले नंबर को आखरी वाले में जोड़े तो यह जोड़ेंगे, तो यह 0 गयाँ कर लिया है, फिर 3 को 3 में जोड़ेंगे, कितना होता है, 6 और एक हासिल गाज से बनादा, फिर पॉइंक तीसरे वाले नमबर पर पॉइंक यह जाएगा, 5 और 1 को जोड़ेंगे तो 6 पर यह नमबर है इसका दूसरा एक्जामपल आपको दिखाता हूँ यह पहला एक्जामपल था जूसरा देखते हैं 0.981 को 4.32 में जोड़ें कैसे जोड़ेंगे 0.981 ऐसे भी आप जोड़ सकते हैं प्लस क्या करेंगे 4.32 यह तीन डिजिट है यह दो डिजिट है तो यहाँ पे एक और उतार रहेंगे क्या 0 जोड़ेंगे एक में 0 जोड़ेंगा तो 1 आठ में 2 जोड़ेंगा तो 10 10 मतलब 0 हांसिल 1 आप यहाँ नोट कर लें सबसे बेहतर रहेंगा यहाँ पे क्योंकि यह तो जोड़ यह हांसिल इसमें आया तो यह इसमें जोड़ेंगा तो इसके ऊपर नोट कर लेंजे 9 और 3 कितना होता है 12 यहाँ बारव में एक जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा 13 आपको पसंद आई होगी आपको समझ में भी आई होगी अगर आपको समझ में आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों को भी सेर करें ठीक है और अगर पहली बार इस चैनल पर आ रहा है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुनना बोला